What the tech is going on friends, मेरा नाम है विक IndiCoder की तरफ से और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। एंड बैक टू 2020 थोड़ी देर के लिए। सितंबर के अराउंड में मैंने Redmi 9 Prime का वीडियो डाला था और आपने उन वीडियोस में एक्चुअली काफ़ी अच्छा प्यार बरसाया था। बट अब लॉन्च हो चुका है उसका बड़ा भाई यानी कि Redmi 9 Power, और इसको मैंने दो वीक से भी ज़्यादा यूज़ कर लिया है। सब कुछ मैंने इसके बारे में अब मैंने पता कर लिया है। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या बस नाम ही ऐसा है या सच में इसमें है। तो यस गाइस, इस वीडियो में हम इसका फुल रिव्यू करने जा रहे हैं। मैं प्रोज और कॉन्स सब कुछ आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर पहले से ही कर दिया है देन थैंक यू. तो शुरू में ही मैं इसके डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी को लेकर बात करना चाहूँगा। एक्चुअली देखिए, डिज़ाइन एक पर्सपेक्टिव चीज़ है, किसी को पसंद आ सकता है, किसी को पसंद नहीं भी आ सकता है, बट ये काफ़ी अट्रैक्टिव डिज़ाइन है। हाँ, इसका लोगो थोड़ा सा बड़ा है, you may like it, you may not like it, but multi directional rays आते हैं, देखने में काफ़ी खूबसूरत ही है, मैं ऐसा कहूँगा। अब दोस्तों अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की मैं बात करूँ देन एज एक्सपेक्टेड ये पॉलीकार्बोनेट बैक है, लेकिन काफ़ी कर्व्स एजेस दिया गया है तो काफ़ी अच्छा ग्रिप हो जाता है हाथ में। स्प्लैश प्रूफ डिज़ाइन दिया गया है तो हल्का फुल्का पानी के बूंदे को भी ये झेल लेगा। और अगर मैं इसके वेट के बारे में बात करूँ देन ये मुझे हल्का सा हैवी लगा, अराउंड 196 ग्राम्स इसका वेट है, तो ये हल्का और हो सकता था, थोड़ा लाइट वेट हो सकता था, बट मे बी इसका हैवी होने का रीज़न है इसका बैटरी। तो बैटरी को लेकर बात करते हैं। तो यहाँ दोस्तों आपको दिया गया है मैसिव 6000 मिली एम्प आवर की बैटरी, एंड नो मैटर आप कैसे भी यूज़र क्यों ना हो, डेढ़ दिन आपका आराम से निकल जाएगा इससे। इवन अगर आप हेवी गेमिंग करते हो फिर भी आपको एक दिन के ऊपर यहाँ पर बैटरी बैकअप मिल जाएगा, ऐसा मैं कहूँगा। बैटरी लाइफ दोस्तों सच में इस फ़ोन में बहुत ही अच्छी है। और अगर चार्जिंग की मैं बात करें देन 18 वाट चार्जिंग ये सपोर्ट करता है, बट आपको बॉक्स के अंदर 22.5 वाट का चार्जर दिया गया, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाता है। तो अगर आपके पास कोई फास्टर चार्जिंग डिवाइसेस है देन उनको चार्ज कर सकते हो, या फिर मी पावर बैंक को चार्ज कर सकते हो, जिसका रिव्यू हमने किया था, आप चाहे तो देख सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर चार्जिंग स्पीड की मैं बात करूँ देन तीन घंटे से काफ़ी ऊपर ये ले लेगा ज़ीरो परसेंट से वन हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में। तो ये मुझे थोड़ा सा वेयर्ड लगा, आई थिंक कि और थोड़ा फास्ट होना चाहिए था according to 18 watt charging standards. तो मुझे लगता है थोड़ा सा बग है, इसको और भी ऑप्टिमाइज किया जा सकता है। बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में, तो 6.53 इंच का फुल एचडी रेजोल्यूशन डिस्प्ले आपको दिया गया है। ऑब्वियसली आईपीएस डिस्प्ले है इस रेंज में। और दोस्तों डिस्प्ले से एक्चुअली मैं काफ़ी काफ़ी खुश हूँ। हाँ, आपको यहाँ पर एक वाटर ड्रॉप नॉच दिया गया है, अगर एक पंच होल दिया जाता तो मुझे लगता है और भी बेटर होता, बट डिस्प्ले की क्वालिटी दोस्तों बहुत ही अच्छी है। आप कलर रिप्रोडक्शन बोलिए, कॉन्ट्रास्ट लेवल, व्यूइंग एंगल, सब मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एंड आई रियली थिंक कि इस रेंज में यही फ़ोन आपको बेस्ट डिस्प्ले ऑफर करता है। मैंने फ़ोन को आउटडोर में भी यूज़ किया था दोस्तों, आउटडोर विजिबिलिटी भी प्राइस के हिसाब से बहुत ही बहुत ही सही है, तो उस रिगार्डिंग भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों सिर्फ रेजोल्यूशन या फिर ये डिस्प्ले, ये सब टर्म्स ही नहीं, ये फ़ोन एक्चुअली वाइडवाइन L1 सर्टिफिकेशन को भी सपोर्ट करता है।
और सिर्फ सर्टिफिकेशन ही नहीं, ये रियल में ही प्राइम वीडियो नेटफ्लिक्स कंटेंट को फुल एचडी में प्ले कर सकता है। तो ये बहुत ही बड़ी चीज़ है। अगर आप ऐसे व्यक्ति हो जो कि ओटीटी प्लेटफॉर्म में कंटेंट कंज्यूम करते हो, देन ये फ़ोन दोस्तों इस बजट में बहुत ही सही रहेगा। अब एंटरटेनमेंट का ही दोस्तों और एक हिस्सा होता है ऑडियो। तो अगर मैं इसके स्पीकर्स के बारे में बात करूँ देन डुअल स्टीरियो स्पीकर्स आपको दिया गया है और सच में आपको एक स्टीरियो इफेक्ट आता है, काफ़ी लाउड है। ऑब्वियसली पोको एक्स थ्री या फिर मी टेन आई जैसा ये नहीं होगा, ये एक बजट device है, लेकिन फॉर द बजट मुझे लगता है बेस्ट स्पीकर्स आपको इसी फ़ोन में मिलते हैं। अगर मैं इसके नेटवर्क रिसेप्शन के बारे में बात करूँ देन मैंने यहाँ पर कॉल लिया है, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई थी। फोर जी कैरियर एग्रीगेशन भी सपोर्ट करता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। एंड ओवरऑल अगर मैं ईयरपीस या फिर माइक्रोफोन की क्वालिटी के बारे में बात करूँ देन प्राइस के हिसाब से बिल्कुल सही है, एग्जैक्टली जैसा होना चाहिए। बहुत इंप्रेसिव भी नहीं है लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं है, एकदम परफेक्ट मैं बोलूँगा। अब अगर मैं इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में बात करूँ देन ये बिल्कुल एक्यूरेट है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट, बट थोड़ा सा स्लो है। बट अगेन गाइस इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा हाई नहीं है, for the price I am absolutely okay with this. बात करते हैं इसके कैमरा के बारे में, तो क्वाड कैमरा सेटअप आपको दिया गया है रियर साइड में, 48 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, फिर 2 मेगापिक्सल करके वही मैक्रो और डेप्थ सेंसर। और डेडिकेटेड कैमरा टेस्ट ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड हो चुका है, नहीं देखा है देन डेफिनेटली जाके उसको चेकआउट करना। मैं कहूँगा Redmi 9 Prime से इसका रियर कैमरा बेटर है, मुझे स्पेशली कलर या फिर exposure management, dynamic range price के हिसाब से काफ़ी सही लगा था। सो या cameras are quite good for the price. लेकिन मैं उससे भी ज़्यादा इंप्रेस हुआ था इसके अल्ट्रा वाइड लेंस से। अल्ट्रा वाइड की performance for the price actually काफ़ी इंप्रेसिव है। फ्रंट में आपको दिया गया है 8 मेगापिक्सल का sensor for your beautiful selfies, और मुझे लगता है कि ये एग्जैक्टली Redmi 9 Prime जैसा ही है, बहुत इंप्रेसिव नहीं है, इसको और थोड़ा सा बेटर किया जा सकता था, बट आप एक विजिबल काफ़ी अच्छी क्वालिटी का सेल्फी ले पाओगे। चलिए बात करते हैं Performance के बारे में। पावर, तो स्नैपड्रैगन 662 का चिपसेट दिया गया है, फोर जी बी रैम और मेरे वेरिएंट में है sixty four G B U F S two point one storage. And for some reason performance is quite average. अब यहाँ पर एक और एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है सॉफ्टवेयर। तो MIUI 12 का सॉफ्टवेयर दिया गया है and for some reason processor और सॉफ्टवेयर दोनों अच्छी तरीके से यहाँ पर मैच नहीं होते हैं। आई डोंट नो वाई, बहुत ही Performance यहाँ पर मुझे स्लॉपी लगा था, इतना नहीं होना चाहिए था। अगर आप एक ऐप ओपन करते हो देन वो ऐप लैग नहीं करेगा, आप लॉन्ग टर्म उस ऐप को यूज़ करो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट जब आप एक ऐप से दूसरे ऐप में स्विच करते हो या फिर मल्टीटास्किंग करना चाहते हो देन क्लियरली आपको लैग्स नोटिस होगा। I know कि एक बजट फ़ोन है, लेकिन Redmi 9 Prime इससे भी कम प्राइस में आता है, लेकिन उसमें Performance इससे काफ़ी ज़्यादा मुझे बेहतर लगी थी।
तो रैम मैनेजमेंट भी दोस्तों यहाँ पर क्वाइट पुअर है, मुझे लगता है इसको और भी ऑप्टिमाइज करने की ज़रूरत है। अपडेट के साथ ये फिक्स हो सकता है, बट ओवरऑल अगर मैं Performance के बारे में बात करूँ देन Redmi 9 Prime एक बेटर परफॉर्मिंग फ़ोन है। गेमिंग के बारे में बात करूँ then Call of Duty gaming मैंने यहाँ पर किया था और गेमिंग काफ़ी सही था। हाई अल्ट्रा फ्रेम रेट्स में मैंने यहाँ पर खेला था 40 FPS पे, काफ़ी स्मूथ गेम प्ले आप कर सकते हो, उस रिगार्डिंग आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब दोस्तों आते हैं मेरे Final Verdict में कि क्या 11,000 रुपीज़ में ये फ़ोन आपको लेना चाहिए। देखिए, अगर आप एक ऐसा फ़ोन चाहते हो जहाँ पर आपको बहुत ही एक अच्छी Display चाहिए, अच्छे रियर Cameras चाहिए, बहुत ही सॉलिड बैटरी लाइफ चाहिए, आप मे बी एक ऑनलाइन कंज्यूमर हो, मे बी आप ऑनलाइन क्लासेस लेते हो या फिर ऑनलाइन स्टडी करते हो जिसके लिए आपको लॉन्ग टर्म बैटरी की ज़रूरत है, बिग Display की ज़रूरत है, देन मैं कहूँगा ये फ़ोन आपके लिए सही हो सकता है। और अगर आप सिर्फ सोशल मीडिया कंज्यूम करते हो, बस फेसबुक ओपन करते हो तो फेसबुक में ही लगे रहते हो, व्हाट्सअप ओपन करते हो तो व्हाट्सअप में ही लगे रहते हो, देन ये फ़ोन आपके लिए सही है। लेकिन अगर आप बैटरी और कैमरा में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो देन मुझे लगता है Redmi 9 Prime एक बेटर डील होगा, बिकॉज वहाँ पर जो मल्टीटास्किंग है, Performance मैनेजमेंट, वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। तो अगर मैं पर्सनली फ़ोन लेता दोनों में, दोनों के बीच में से, देन मैं Redmi 9 Prime को सिलेक्ट करता, बिकॉज ये थोड़ा सा मुझे लैग ही लगा। पर दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूलिए। वीडियो अच्छा लगे तो डेफिनेटली लाइक कीजिए। तो आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, एंड पीस।